Good morning students. Students, in our last class we studied chapter A Day with Nandu. In this chapter you studied about elephants. Today we will continue this chapter. Now look at this picture. Why do you think the egret is sitting on the back of the buffalo? आपको क्या लगता है जो इग्रेट है वो बफेलो की बैक में क्यों बैठा हुआ है? क्या वो राइड एंजॉय करने के लिए बैठा हुआ है? नहीं, मैं आपको बताता हूँ। The egret is sitting on the buffalo because it eats the insects which are on buffalo's body and it also eats wounded tissues और dead tissues from buffalo's body. जो इग्रेट है वो बफेलो की बैक में बैठा हुआ है क्योंकि जो बफेलो में बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं उनको वो बफेलो की बॉडी से खाता है और उसके साथ ही कभी बफेलो को चोट लग जाने से उसकी बॉडी में जो वुंडी टिश्यूज या डेड टिश्यूज होते हैं उनको भी खाता है। आपने देखा होगा कि कभी हमें चोट लग जाती है तो जहाँ चोट होती है उसके ऊपर एक लेयर बन जाती है, वो वुंडी टिश्यूज या डेड टिश्यूज की होती है। तो वैसे ही बफलो की बैक में भी होता है या उसकी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में होता है। तो इग्रेट उसको भी खाता है और साथ ही बफलो की बॉडी में जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको भी खाता है। So in this way buffalo gets rid of insects and wounded tissues and egret gets its food. So we can say they both benefit from each other. तो ऐसे हम देख सकते हैं जो देख सकते हैं कि जो इग्रेट है उसको फूड मिल जाता है और जो बफलो है उसको जो इंसेक्ट्स हैं और जो वुंडी टिश्यूज हैं उनसे छुटकारा मिल जाता है, क्योंकि उसको तो इंसेक्ट और वुंडी टिश्यूज की वजह से परेशानी ही होती। तो जो बफलो है उसको उनसे छुटकारा मिल जाता है और जो इग्रेट होता है उसको फूड मिल जाता है। तो इससे हम देख सकते हैं कि उनको दोनों से दोनों को एक दूसरे से फायदा होता है। So buffalo enjoys it when birds sit on her back, but we humans also sit on the back of animals, like in this picture. Here some people are sitting on the backs of elephants. So what do you think? Do you think that these elephants are also liking it like buffalo likes it when egret sits on her back? तो आपको क्या लगता है कि जो एलिफेंट्स है क्या इनको भी अच्छा लग रहा होगा कि उनकी पीठ के ऊपर कुछ लोग बैठे हुए हैं? क्योंकि बफेलो को तो अच्छा लगा था जब इग्रेट उसकी पीठ के ऊपर बैठा हुआ था। तो जो एलिफेंट्स है वो भी मज़ा ले रहे हैं क्या? वो एंजॉय कर रहे हैं इसको? No, they are not enjoying it. Buffalo and egret, they have mutual benefits, but here in this picture only humans are enjoying, but animals are suffering.
जो एलिफेंट्स है उसका मज़ा नहीं ले रहे हैं, क्योंकि कोई भी कैसे मज़ा लेगा जब उसकी पीठ के ऊपर कोई अपना एंजॉय करने के लिए बैठता है। सपोज हमारे ऊपर कोई बैठ जाता है, उसको उठा के हमें चलना पड़ता है, वो तो उस चीज़ को एंजॉय कर रहा है, मज़ा ले रहा है, क्योंकि उसको फ्री में राइड मिल रही है, लेकिन क्या हमें मज़ा आएगा? नहीं आएगा। तो वैसे ही एलिफेंट्स भी इसको एंजॉय नहीं कर रहे हैं। बफेलो को तो अच्छा लगा था जब इग्रेट बैठा था, क्योंकि उन दोनों का एक दूसरे के साथ कुछ ना कुछ बेनिफिट था। एक, एक को दूसरे की बॉडी से फूड मिल रहा था और दूसरे को जो उसकी बॉडी में इंसेक्ट्स थे उनसे उसको छुटकारा मिल रहा था। इंसेक्ट्स उसकी बॉडी से दूर हो रहे थे, जिससे उसको परेशानी नहीं होती। लेकिन यहाँ तो सिर्फ एलिफेंट्स सफ़र ही कर रहे हैं, उनको मज़ा थोड़ी ना आ रहा है, उनकी बॉडी के ऊपर कोई बैठा हुआ है, उनको तो इतना वेट उठा के चलना पड़ रहा है। So elephants are not enjoying it. So animals don't like it when we use them for only our benefits. Here on this picture there are some animals and they are telling about their life. First of all, snake. What is snake saying? He is saying that the basket is the only home I have. I have forgotten what it is like in the open jungle and fresh air. For me it is only the basket and the snake charmer. तो स्नेक क्या बोल रहा है कि सिर्फ बास्केट ही उसका अब घर बन चुका है। वो भूल चुका है कि जो खुला जंगल था और फ्रेश एयर थी वो क्या होता है। अब उसे बस बास्केट के अंदर ही रहना पड़ता है और वो सिर्फ स्नेक चार्मर को ही जानता है। जब स्नेक चार्मर चाहता है वो बास्केट के बाहर आ सकता है और जब वो चाहता है उसको अंदर रहना पड़ता है। तो अब सोचो अगर हमें भी एक बास्केट के अंदर पूरी लाइफ रहना पड़े तो हमें कैसा लगेगा? बहुत ही बुरा लगेगा। लेकिन एक स्नेक, उसको हमेशा एक बास्केट के अंदर रहना पड़ता है, जो जंगल में कभी खुले में आराम से घूम सकता था, फ्रेश एयर ले सकता था और अपनी मर्जी का कुछ भी फूड वो चाहता था वो खा सकता था, उसे वो भी ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता है। उसे बस बास्केट के अंदर रहना है और स्नेक चार्मर जो चाहेगा उसके साथ करेगा। तो सोचो उसको कितनी परेशानी में रहना पड़ रहा है। Next, bear. You see me in circus dancing and jumping through rings of fire. You clap and enjoy. Do you think that I also enjoy all this? If I do not do this, I will get no food, only get a beating.
तो बेयर क्या कह रहा है, उसे सर्कस में डांस करना पड़ता है और जो फायर का रिंग होता है उसमें से जंप करना पड़ता है। ह्यूमंस जो देखने जाते हैं उसे, वो तो उसे बहुत एंजॉय करते हैं और क्लैपिंग करते हैं। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या वो बेयर भी उसे एंजॉय करता है? नहीं, वो वो सारे काम ज़बरदस्ती करता है। अगर वो सब कुछ नहीं करेगा तो उसे फूड नहीं देंगे और साथ में उसको मारेंगे भी। तो इसलिए ज़बरदस्ती बेयर को वो सारे काम करने पड़ते हैं। तो आप सोचो, आपको कोई काम ज़बरदस्ती करवाया जाए, आपको मार के करवाया जाए, क्या आप करोगे? आपको कितना बुरा लगेगा। तो हम ह्यूमंस लेकिन एनिमल्स के बारे में ऐसा नहीं सोचते हैं, उनको कितनी परेशानी होती है वो सब कुछ हम नहीं सोचते हैं। हम बस अपने एंजॉय के लिए एनिमल्स को अपने एंटरटेनमेंट के लिए हम बस यूज़ करते हैं। एक बैर जो जंगल में आराम से घूम सकता था उसे केज में बंद कर देते हैं और अपने एंटरटेनमेंट के लिए बस यूज़ करते हैं। Next horse. You have only seen how fast I run. Have you seen my shoes? Do you know how much pain I get when they fix the horse shoes to my hooves? Horse क्या कह रहा है कि उसे रेस के लिए तो हम यूज़ करते हैं और हम एंजॉय करते हैं जब वो दौड़ता है, लेकिन उसके दौड़ने से पहले उसके जो हूव्स होते हैं उनमें शू, शूज़ लगाए होते हैं। आपको पता है वो कैसे शूज़ होते हैं और उन्हें कैसे लगाया जाता है? ये हॉर्स के शूज़ होते हैं और इनको हॉर्स के हूव्स में लगाया जाता है। और इन्हें लगाने के लिए क्या यूज़ करते हैं? नेल्स। अब सोचो कोई आपके पाँव में शूज़ फिक्स कर दे नेल से तो आपको कितना पेन होगा। तो ऐसे ही हॉर्स के जो हूव्स होते हैं उनमें भी जो हॉर्स शू लगाए जाते हैं वो नेल से लगाते हैं, तो इनको कितना पेन होता होगा जब उनकी स्किन से ये नेल्स टच करते होंगे। तो हम इनका जो रेस होता है उसे तो एंजॉय करते हैं, लेकिन इससे पहले जो उनके हूव्स में हम शूज़ लगाते हैं उस पेन को नहीं समझते। और साथ ही इनको राइडिंग के लिए और बहुत सारा सामान उठाने के लिए भी यूज़ करते हैं, तो उनको कितना बुरा लगता होगा। ये फ्री नहीं घूम सकते, जैसे हम चाहेंगे इनको वैसे ही रहना पड़ेगा, इनके लिए एक जेल के जैसे है। Now monkeys, they make us dance and dance and dance even if we don't want to और we are in pain, that too with an empty stomach. तो मंकीज क्या बोल रहे हैं, उनको लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए डांस करना पड़ता है और अगर वो पेन में भी हो तब भी उन्हें डांस करना पड़ता है और कभी-कभी तो एम्प्टी स्टमक, खाली पेट भी उन्हें डांस करना पड़ता है और साथ ही उन्हें चेन्स में बांध के रखते हैं। अब आप सोचो अगर हमें कोई चेन्स में बांध के रख दे और हमें सिर्फ अपने एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करे और हमें भूखा रखे तो हमें कैसा लगेगा?
ऑब्वियसली हमें बहुत बुरा लगेगा। तो ऐसे ही मंकीज़ को भी बहुत बुरा लगता है। तो एक मंकी है जो फ्रीली बाहर घूम सकता है, जंप कर सकता है एक पेड़ से दूसरे पेड़ में और जो वो चाहे वो कर सकता है। वो ज़्यादा खुश होगा या वो मंकी जिसको हम बांध के रखेंगे और सिर्फ अपने एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करेंगे वो खुश होगा? वही खुश होगा जो फ्री घूम रहा है। तो जो मंकीज जिनको हम अपने डांस के लिए यूज़ करते हैं वो कैसे खुश रह पाएंगे? उनको हम भूखे पेट डांस करवाते हैं और साथ ही उनको चेन्स में बांध के रखते हैं, तो वो कैसे कोई एंजॉय कर सकता है? Next, cat. What is cat saying? Meow meow meow. I can just roam around everywhere. Children love me a lot. They pet me and also give me milk. Cat क्या बोल रही है? कैट बोल रही है कि वो फ्रीली कहीं भी घूम सकती है और बच्चे भी उसे प्यार करते हैं और लोग उसे पालते हैं और साथ ही उसको पीने के लिए दूध भी देते हैं। तो हम कैसे अलग-अलग एनिमल्स को अलग-अलग ट्रीट करते हैं? कुछ एनिमल्स को तो हम अपने एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करते हैं और उन्हें खाना तक नहीं देते, उन्हें मारते हैं और साथ में उनको बंद करके रखते हैं। लेकिन कुछ एनिमल्स को हम कितना प्यार करते हैं, वो फ्री घूम सकते हैं, उनको हम खाना भी देते हैं और सभी प्यार भी करते हैं। कैट्स के जैसे ही डॉग्स के साथ भी ऐसे होता है, डॉग्स को भी सभी प्यार करते हैं, उन्हें खाना देते हैं। लेकिन हम बाकी एनिमल्स के साथ ऐसा क्यों नहीं करते हैं? हमें सब एनिमल्स के साथ ऐसे ही रहना चाहिए। हमें सब एनिमल्स से प्यार करना चाहिए और उन्हें खाने के लिए फूड देना चाहिए और उनको फ्री रहने देना चाहिए जैसे वो रहना चाहें। नेक्स्ट, पिजन। गुटरगू गुटरगू। Do you know people specially call out to me to feed grain? Pigeon क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि लोग उसे स्पेशली बुलाते हैं उसको दाना देने के लिए। तो कुछ एनिमल्स को तो हम बुला के करते हैं उन्हें खाना देने के लिए, दाना देने के लिए, लेकिन कुछ एनिमल्स को हम मारते हैं सिर्फ अपने एंटरटेनमेंट के लिए, उन्हें खाना नहीं देते हैं, उन्हें बंद करके रखते हैं। तो ये कितनी बुरी बात है। हमें सब एनिमल्स को इक्वली ट्रीट करना चाहिए और उन्हें फ्री रहने देना चाहिए जैसे वो रहना चाहें। हमें किसी को भी केज में बंद करके नहीं रखना चाहिए और ना ही किसी को अपने एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ करना चाहिए। अब आप सोचो, अगर हम ह्यूमंस के साथ भी कोई ऐसा करे तो हमें कितना बुरा लगेगा। तो वैसे ही एनिमल्स को भी बहुत बुरा लगता है। हमें सभी एनिमल्स को इक्वल ट्रीट करना चाहिए और साथ ही सबको फ्री रहने देना चाहिए। जहाँ पे उनका घर है उनको वहीं रहने देना चाहिए freely. So we should treat every animal equally and we shouldn't cage animals for our entertainment and benefits. Every animal deserves freedom. So that's all for today. Thank you. Stay home, stay safe.